आज हम बात करेंगे कि संभोग के समय औरत या मर्द के प्राइवेट पार्ट्स में दर्द होने की सही वजह और इलाज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत से स्त्री पुरुष संभोग के समय दर्द होने की समस्या से परेशान रहते हैं, जबकि वह पहले से शारीरिक संबंध बना चुके होते हैं, लेकिन फिर भी उनके प्राइवेट पार्ट्स में संभोग के समय दर्द की शिकायत रहती है। संभोग के समय दर्द होने की वजह से संभोग का मजा किरकिरा हो जाता है। दर्द होने की सबसे मुख्य वजह yoni में चिकनाई की कमी होती है, इसलिए आपको चाहिए कि संभोग स्टार्ट करने से पहले स्त्री को ज्यादा से ज्यादा देर तक फोरप्ले में उत्तेजित करें, जिससे स्त्री की yoni में उत्तेजना के कारण चिकनाहट पैदा होगी और संभोग करते समय दर्द होने की शिकायत दूर हो जाएगी। कई बार ऐसा होता है कि स्त्री पूरी तरह से उत्तेजित होती है, लेकिन फिर भी उसकी yoni में चिकनाहट नहीं होती। अब yoni में चिकनाहट क्यों नहीं होती, इसके पीछे भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे उत्तेजना का न होना, पार्टनर से साथ अच्छा रिश्ता न होना, हार्मोन्स की गड़बड़ी, yoni में किसी प्रकार के संक्रमण से yoni में चिकनाहट पैदा नहीं हो पाती है। अगर आप भी ऐसी समस्या से परेशान रहते हैं तो सबसे पहले तो अपने पार्टनर को ज्यादा से ज्यादा उत्तेजित करने का प्रयास करें और अगर फिर भी yoni में गीलापन नहीं आता है तो फिर संभोग करने से पहले नारियल तेल का उपयोग करें और किसी लेडी डॉक्टर से मिलकर परामर्श जरूर लें। और yoni में या लिंग में दर्द होने की मुख्य वजह क्या है, इस बात का पता लगाने के बाद ही कोई डॉक्टर आपको दवाई देगा। फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। किसी भी प्रकार की समस्या के समाधान के लिए आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं। धन्यवाद।